दुकान के बाहर लगा के रोजना तीन से चार ज़र का प्रॉफिट और मुनाफ़ा कर सकते हो इस तरह की मशीन लेके इस तरह का सेट अप लगा के यह हमारे कस्टमर का ओडर ता पुरा श्टाजा और क्रीमी सॉप्टी निकला इसमें देखिए जरा भी यह आइस और प्रिंकल्स निकाल सकते हो इस तरह का कौन भरना है कौन भर सकते हो इस तरह का पेकेजिंग होला डबी भरना है तो इस तरह का पेकेजिंग होला डबी भर सकते हैं प्लेटर में आइस क्रीम बना के देना है प्लेटर करके अलग से टॉपिंस से ड्राइफ प्रूट से सब ल इस तरह से आप चोकलेट डाल सकते हो उसके तरह चोको चीप से वो डाल सकते हो पर से डेकोरेशन और एट्रेक्शन देने के लिए हैं उस तरह से अलग अलग तरह के कलर्स के स्प्रिंकल्स भी एड़ कर सकते हो डेकोरेशन करने के लिए आप देखें यह डीस बनाने का पूरा स्टीनले स्टेड बना दिया है पूरे ग्राफिक्स कर दिया है उसके उपर सिंगल फ्लेवर की सौप टी आसकी मशीन लिए इस तरह से आप अलग अलग इंट्रेक्रेंज टॉपिंच डेकोरेशन रख सकते हैं 20 रुपे से लेके 100 रुपे तक का वेराइटी इस मशीन के अंदर से बना सकते हो हैवी ड्यूटी मशीन है हाई प्रोडक्शन मशीन है एक घंटे के अंदर 80 से 100 प्रोडक्ट है मशीन बना के देगी पूरी मशीन डिजीटल ऑपरेटेट टच पेनल दिया गया और स्मॉल और कॉमपेक्ट साइज की मशीन है दुकान के बार अपनी सोप है सोप के बार फुट पायरी गिरता है वहाँ पे आपे मशीन लगाए हो रोजाना कम से कम 3-4 जरुप्या मुनाफ़ा कर सकते हैं दोस्तों यह मशीन के अंदर सिंगल फ्लेवर की मशीन है उपर से अलग-अलग कलर्स के ट्रॉपिंस और ट्रिंकल्स निकाल सकते हो इस तरह का कौन भरना है कौन भर सकते हो इस तरह का पेकेजिंग होला डबी भरना है तो इस तरह का पेकेजिंग होला डबी भर सकते हैं प्लेटर मे ने स्टील ले स्टील का है पूरा फ्रेमिंग बना दिया उसके ओपर डेकोरेशन कर दिया है जो प्राइज वोला था प्राइज उन्होंने पुरह लिखवा दिया इसके अंदर पूरी स्मॉल और कॉम्पेक साइज की मशीन है मशीन के अंदर से शॉप्ट और क्रीमी आस्क्रीम निकलने वाल है क्योंकि इस मशीन के अंदर पूरा डिजिटल टॉस्ट पेनल स्मार्ट सिक्यूरिटी डिजिटल एरपम दिया गिया है एंब्रा को कम दिगा स्वन एच्पी वन होस्पावर का हेवी ड्यूटी कुलिंग कंप्रेसर डाला हुआ है दोस्ता मशीन मे अब को मशीन में से कौन निकाल के हम दिखाते हैं दोस्तों इसका सॉप्ट और क्वालेटी कितना स्वाप्ट है देखिए मशीन के अंदर लाइट टूलाय प्रोड़क निकाल तो है इसमें से अब देखिए फ्रेस ताजाव और क्रीमी सॉप्टी निकला इसमें देखिए जरा भी यह आईस और क्रिष्टल नहीं है बड़े-बड़े मॉल्स में अब जिस तरह का आस्क्रीम खाते है उस तरह का सेम क्वालेटी इस मशीन में से निकला देखिए लो वेट आस्क्रीम में तीन राउंड भरने के बावजूद भी हमने कौन को उल्टा कर दिया या आस्क्रीम गिरता नहीं है क्योंकि इस मशीन के अंदर मैक्सिमम एर का कॉंटेटी फील होता है उसके बाद मशीन में से निकल दिया एक कौन बनाने का खर्चा 6-6 में गिरेग स्प्रिंकल्स का लगाने का खर्चा 1-6.5 रुपे में गिरेगा दोस्तो इस तरह से आपको डबिया बनाना है पेकेजिंग का काम करना है तो इस तरह से पेकेजिंग का भी मशीन के अंदर से काम कर सकते देखिए कितना बहतरीन आस्क्रीम निकला है एकदम सॉप्ट एंड क्रीम ही आस्क्रीमे देखिए इसके उपर इस तरह का कैप डेगा इस तरह का कैप आपको लगा के इसको या तो फ्रीज में स्टोर कर देना या तो जो कस्टमर गिरा आपके पास आया है उसको बैग में बना के दे तो इस तरह से अब डीसिस और प्लेटर्स भी बना सकते हैं अब देखियें कितना बहतरीन सॉप्ट अश्क्रीम निकला है उसके ओपर अलग अलग तरह का स्प्रिंकल्स और टॉपिंज ढालना है चॉकलेट का टॉपिंज डालना आप देखिये इस तरह से अप चौकलेट डाल सकते हो उस की तरह चौको चीप से हो डाल सकते हो पर से डेकोरेशन और एट्रैक्शन देने के लिए उस तरह से अलग अलग तरह के कलर्स के sponsors भी कर सकते हो डेकोरेशन करने के पूरी मशीन मुमेंट वाली है नीचे विल्स लिए लॉकिंग सिस्टम दिया गी है पूरी मशीन को मुमेंट हो जाएगी आप देखिए मशीन का पूरा बैक सेड लुक है यहां पर हमने ड्रॉवर्स भी दिया है कस्टमर की रिक कॉमेंट के सबसे यहां पर पेसा है थेली है बेग यह जादा का गोई भी एक्स्ट्रावर की यहां पर रखना है और इसके अंदर भी डोर दिया है नीचे का भी आपको मट्रियल सब यूजिंग में आएगा एक्स्ट्रा के कौंस रखने है पावडर रखने है बाउल्स रखने है प्लेवर बनाने के लिए मिक्चर रखना है तो हर एक चीज यहां पर एक्स्ट्रा चीज भी यहां पर आसानी से रख सकते हो इस तरह का स्टेंड अगर आपको नहीं लेना है डाले हुए एक्जामबल तोर पे डिजीटल ओपरेटिंग पेनल डाला हुआ है स्मार्ट सिक्यूरिटी दिया है डिजीटल एर पंप दिया हुआ है और वन एस्पी का वर्ल्ड की टॉप ब्रांड इंब्रा को कमदी का कूलिंग सिस्टम डाला हुआ है इसके अंदर हर एक चीज के लिए डिस्प्ले को एल्टेमेट किया गया यहां पर टैंक में हमने मट्रियल डाला हुआ है यहां पर सिक्स लिटर स्टॉरेड मट्रियल रहेगा देखिए यह पूरा स्टॉरेड मट्रियल है जो अपना दूध रहता है इस तरह का दूध यहां पर पड़ा तो यहां पे कितना voltage आ रहा है, कितना power आ रहा है, कितने rpm से motor घूम रहा है, कितने कौन machine में से निकले हुए है जब आपको रात को बंद करना है तो इसको आपको push button करके main menu में आ जाना है और main menu में क्या करना है, इसका अंदर wash button है, freeze button है, deep roasting button है, machine के बारे में कुछ जानना है, play button है machine में कुछ modification करना है, setting का button है दोस्तो deep roasting का button आप दबाएंगे, तो जितना भी आश्क्रीम जमाऊ हो है, तकरीबन एक मिनिट के अंदर पूरा वापिस milk को liquid हो जाएगा, दूद हो जाएगा दोस्तो, deep roasting करके आपको जितना दूद का मटिलो निकाल लेना है, और जितना अच्छा माले उसको निकाल लेना है उसके बार दो बार सादे पानी से और एक बार गरम पानी से ऊसका बटन दबा के मशीन को क्लीन कर देना है दोस्तो मशीन में कुछ मोडिफिकेशन करना है, तो पास्टोल डालके आप उसके अंदर मोडिफिकेशन कर सकते हो, जैसे के counting 00 करना है दोस्तो आपको तो आपको तो तो टोटली डिटेल सबको डिस्प्लेश करेगा तो इस तरह की आदूनिक मशीन और इस तरह का बेश्ट बिजनेस आइडियास की ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों डॉल्फिन अप्लेंस कंपनी में कॉन्टेक करके हरे एक डिटेल जानकारी फंक यो चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले दोस्तों थेंग्यों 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 वर वाच्चिंग